limit of 3x square plus 4 by 5x to the power 4 plus 7x square plus 1 as x tends to infinity तो यहाँ पर हम इसे calculate करने के लिए क्या करते हैं numerator और denominator दोमों को x to the power 4 से multiply और divide करते हैं आपर लिखेंगे limit x tends to infinity x to the power 4 into 3x square plus 4 by x to the power 4 यहाँ पर भी denominator को युशी तरह से करेंगे x to the power 4 से multiply करेंगे और फिर उसे x to the power 4 से divide करते हैंगे अब यहाँ पर यह तोनों cancel हो जाएगा हम यहाँ लिख देंगे on multiplying and एहाँ दिए डिवा और युसिक रींने अऐ और i, यही मु commit खुश्रोर यां धेंगे ऑजाएगा, जान अऑ से लिखेंगे और इंफ्ट्यों हमें क्या हो जाएगा ठ्री बाई एक स्क्वार इसी तरह से यह फोर ऑई एक की दी पार हुर ने नहीं भाही इस आ होएगा हम आया याम फ्ली टकले फॉर भाइभ यह थीस्तोन भाहई by x to the power 4 क्या हो जाएगा 7 by x square फिर 1 by x to the power 4 अब हम लिमिट को नियो निटर दिनमिटर दोनों में लगा देंगे लिमिट x tends to infinity 3 by x square plus 4 by x to the power 4 by limit x tends to infinity 5 plus 7 by x square plus 1 by x to the power 4 is equal to हमें क्या value प्राप्त होगा है अगर x की जगा हम इन्फिनिटी पूट करते हैं तो इसका value 0 इसका भी वैलिम क्या हो जाएगा 0 0 0 0 by और यहाँ पर भी उसी तरह से इसका value 0 इसका value 0 हो जाएगा क्या बचेगा सिर्फ 5 तो इस तरह से 0 by 5 is equal to limit of x cos x minus sin x by x square sin x as x tends to 0 तो यहाँ पर यदि हम numerator और denominator में x की जगा 0 पूट करें तो यह 0 by 0 के form में आ जाता है यानि हमें indeterminate form पूट होता है तो उस इस्तिती में हम क्या करेंगे एल होपिटल से रूर को अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर एक हैंगे limit x tends to 0 numerator और denominator का हम differentiation करेंगे एक्स के रस्पेक्ट में तो यहां क्या प्राफ हो जाएगा डिवाइड इस ओफ एक्स पॉस एक्स इंटू माइनस इस प्लस को सेक्स और इंटू डिवाइड इस ओफ एक्स वन युगा तो यहां माइनस डिवाइड इस ओफ एक्स पॉस एक्स पूरा में भाई फिरिया पर दिवाइड इस ओफ एक्स इस नेक्स एक्स स्क्वार को सेक्स प्लस माइनस डिवाइड इस ओफ एक्स फ्लेक्स का ऊहाएगा टू एक्स लिग जहेंगे अप्लाइग एल अब इस इक्वेल डू लिमिट एक्स टो जीरो नहीं हो जाएगा माइनस एक्स साइन एक्स यह प्लस कॉस एक्स माइनस कॉस एक्स कैंसल कर देंगे च्छो एक्स प्लस टू-एक्स साइन एक्स ठीक है अब इस इक्वेल डू लिमिट एक्स टू-जीरो हम इस माइनस को पब यहां को डी आते है ठीक है माइनस वन आगे मिले लेंगे अब यहां x sin x by इन दोनों में से x कमन निकाल लेते हैं तो क्या बचेगा यहां x cos x plus 2 sin x ठीक है x x cancel हो जाएगा is equal to minus limit x tends to 0 sin x by x cos x plus 2 sin x is equal to minus अब यहां पर देख रहे हैं कि अगर x की जगा फिर से हम numerator और denominator में 0 पर करते हैं तो फिर हमें इंडिटर्मिनेट हो यहां फिर यहां पर एल होपिटल से रूल को अप्लाई करें limit x tends to 0 क्या हो जाएगा यहां पर cos x और यहां पर x into minus sin x फिर यहां पर plus cos x into divided x of x 1 हो जाएगा यहां प्लस 2 divided x of sin x क्या हो जाएगा मैं है cos x is equal to minus limit x tends to 0 को यह cos x by minus x sin x plus cos x plus 2 cos x plus 3 cos x हो जाएगा is equal to minus limit x tends to 0 इस माइनस को हम उपर मिले सकते हैं cos x by जब हम माइनस को उपर मिलेंगे तो उस इस्तिति में क्या होगा यहां का जो साइन है चैनल जाएगा ठीक है यहां पर x sin x ठीक है और यहां हो जाएगा माइनस थिरी को सेक्स मतलब इसे हम ऐसे समझ सकते हैं कि माइनस हम कॉमन निकालेंगे ठीक है तो हम मैं यहां पर sin x-3 cos x होगा और उस माइनस को हम उपर में ले लिए निमरेटर के साथ ठीक है अब इस इक्वल टू अब इस माइनस वन को फिर हम बाहर में इस माइनस के साथ लाकर कर कर देंगे तो क्या हो जाएगा प्लस लिमिट एक स्टेंज टू जीरो cos x by x sin x minus 3 cos x अब यदि हम x की जाएगे 0 पूट करतें इस में तो cos 0 क्या प्राप्त होता है 1 by यहां पर 0 इंटू sin 0 तो 0 ही होगा माइनस 3 into cos 0 यानी 1 माइनस 3 into 1 क्या हो जाएगा माइनस 3 is equal to minus 1 by 3 now questions check whether limit of 10x as x tends to pi by 2 is equal to minus infinity or not तो यहां पर हमें इसे चेक करने के लिए left hand limit और right hand limit दोनो को निकाना हाबा और देखना हुआ कि वाद दोनो लिमिट जो है अगर माइनस infinity के equal है तब हम कहेंगे कि limit of 10x as x tends to pi by 2 is equal to minus infinity तो हम पहले left hand limit निकालते है limit x tends to pi by 2 from left hand side 10x is equal to limit as tends to 0 हम x की जगा pi by 2 minus h ले दो है 10 pi by 2 minus h तो यहां पर हमें क्या प्राप्त होगा limit h tends to 0 10 pi by 2 minus h क्या हो जाएगा cot h अब जैदी h की जगा हम 0 put करेंगे तो यह किसके equal होगा infinity के equal है ठीक है अब right hand limit निकालते हैं limit x tends to pi by 2 from right hand side 10x is equal to limit h tends to 0 10 pi by 2 plus h यहाँ पर x 1 pi by 2 plus h से रिप्रेस कर देंगे फिर यहाँ पर limit h tends to 0 10 pi by 2 plus h क्या होता है minus cot h ठीक है is equal to यहाँ पर h की जगा 0 put करेंगे तो हमें क्या value प्रफ्ट होगा minus infinity तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि left hand limit infinity मेल रहा है और right hand limit minus infinity मेल रहा है तो दोनों equal नहीं है दोनों minus infinity के बलाना चाहिए था एक आड़ा एक नहीं आ रहा है इसलिए क्या कहेंगे या रहा है नहीं करता है चुलिए श्रीट में फाल्स है therefore therefore limit X tends to pi by 2 from left hand side 10 X is not equal to limit X tends to pi by 2 from right hand side 10 X okay limit X tends to pi by 2 then X does not exist